नमस्कार दोस्तों, देश ने आज पहली बार LAC के पास Galwan वैली में चीनी सेनाओं की बड़े पैमाने पर तैनाती की सैटेलाइट तस्वीरें देखी हैं। वो Galwan वैली जहां उन्नीस सौ बासठ से अब तक चीनी फौज की ऐसी तैनाती नहीं देखी गई, ऐसी मोर्चेबंदी नहीं देखी गई। लेकिन आज चीन ने अपना दावा भी ठोक दिया कि Galwan वैली उसका है और भारत वहां घुसपैठ कर रहा है, जबकि वो Galwan वैली भारत के लिए बहुत मायने रखता है। तो सवाल यह उठता है कि ये जो बख्तरबंद गाड़ियां दिख रही हैं, कतारें दिख रही है चीनी गाड़ियों की, चीन के कैंप की, चीन के टेंट की या चीनी फौजियों की जो व्यवस्थाएं वहां की गई है उसकी सैटेलाइट इमेज के जरिए, और दिन भर न्यूज चैनल पर यह तस्वीरें आज दिखी है। इन तस्वीरों को देखकर साफ लग रहा है कि अचानक नहीं हुआ, ये चालीस दिन, पचास दिन, डेढ़ महीने, दो महीने से चल रहा होगा और तभी इतनी गाड़ियां, इतने वाहन, इतने लोग, इतने हथियारबंद दस्ते, इतना बड़ा चीनी फौज का समूह वहां पहुंचा है। लेकिन भारत सरकार हर बार इसको नकारती रही, वो भी तब जब भारत की सेना के कई बड़े फौजी अधिकारी लगातार भारत सरकार को पिछले एक महीने से आगाह करते रहे, बताते रहे, चिट्ठी लिखते रहे, आर्टिकल लिखते रहे, इंटरव्यू देते रहे कि सतर्क और सजग रहने की जरूरत है, बड़े पैमाने पर वहां चीन की तैनाती हो रही है Ladakh के उस सेक्टर में, Galwan वैली में, उस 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 इलाके में जो भारत के लिए बहुत मायने रखता है। तो सवाल यह उठता है कि क्या भारत सरकार जानबूझकर इस तथ्य से या इस तथ्य को नकारना चाहती थी, या इसके पीछे कोई और वजह थी, या उसे इस बात का अंदाजा नहीं था कि दरअसल इतनी मोर्चेबंदी हो गई है जो इस सैटेलाइट तस्वीर से पता चल रहा है। और अगर पता नहीं था तो इतनी बड़ी नाकामी इंटेलिजेंस एजेंसी की है क्या? लेकिन इस पर यकीन इसलिए नहीं आता है कि जब कई फौजी अधिकारी, रिटायर्ड फौजी अधिकारी लगातार अगर इस पर आर्टिकल लिख रहे थे, ट्वीट कर रहे थे, इंटरव्यू दे रहे थे, तो फिर ऐसा कैसे मुमकिन है कि भारत सरकार को, भारत की सेना को इसके बारे में पता ना हो? अब इस पर कई सवाल उठते हैं और ये चीन के नापाक इरादे, चीन के की खतरनाक मंशा की तरफ इशारा करते हैं। चीनी फौजों की ऐसी मोर्चेबंदी जो बीते चालीस पचास सालों में देखी नहीं गई बासठ के बाद से।
इस बीच हुआ क्या है, आप सबको पता है कि हमारे बीस जवान शहीद हुए इन्हीं इलाकों में, जहां इस इलाके में चीनी अतिक्रमण कहें, चीन की घुसपैठ कहें या चीनी की चीन चीनी फौजियों की तैनाती कहें, इसको लेकर जब दोनों देशों के सेना अधिकारियों की मीटिंग हुई थी छह जून को और यह तय हुआ कि चीनी वहां से वापस लौटेंगे और वापस नहीं लौटे, और उसके बाद जब भारत के फौजी वहां पेट्रोलिंग के लिए या जानकारी के लिए या उनसे बात करने के लिए गए, उस खूनी वो उसके बाद खूनी भिड़ंत हुई और उसमें हमारे बीस जवान शहीद हुए। भारत की तरफ से दावा किया जा रहा है कि उनके भी चालीस जवान मारे गए, उन्होंने पुष्टि नहीं की। लेकिन मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा यह है कि इतने बड़े तैनाती की जानकारी हमें थी, अगर थी तो हम चालीस दिन तक क्या करते रहे, और अगर नहीं थी तो क्यों नहीं थी? यह बहुत बड़ा सवाल है। और क्यों नकारा जाता रहा अगर कई सेना के बड़े बड़े अधिकारी लिखते रहे, बोलते रहे तो। इस बीच आपको बता दें कौन कौन क्या लिख रहे थे वो मैं बताऊं, और कितना मायने रखता है यहां पर Galwan वैली में चीन की फौज की इतने बड़े पैमाने पर तैनाती, वो मैं बताता हूं फौजी अधिकारियों के हवाले से। लेकिन उससे पहले कि अच्छी चीज यह है कि प्रधानमंत्री Modi ने दो दिन बाद ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई है, सभी दलों के नेताओं से मिलेंगे, उनसे राय विचार करेंगे, और यह इस बात का सबूत है कि अब इतने दिनों तक नकारने के बाद अगर भारत सरकार ने माना है और ये मीटिंग बुलाई है, हालांकि ये हुआ तब जब बीस जवानों की शहादत हुई, तो इसका मतलब मामला बहुत गंभीर है। उसके बाद प्रधानमंत्री Modi ने अपनी बात कही, जिसमें उन्होंने पहली बार इस पर कहा कि हमारे फौज, हमारे जवानों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा, वो मारते मारते मारे गए, मारते मारते मारे गए। ये सच है कि हमारे वो जवान जिनका आज अंतिम संस्कार हुआ है, जो अपने अपने उनके घरों में मातम है, अपने घरों के चिराग थे, वो देश के लिए कुर्बान हो गए। तो प्रधानमंत्री Modi ने यह बात कही, Amit Shah का भी आज बयान आया, rajnath singh का भी बयान आया, केंद्र की तरफ से, सरकार की तरफ से, प्रधानमंत्री समेत तमाम लोगों ने आज पहली बार इस पर अपनी बात रखी। अब यह शुरुआत होगी कि परसों सरकार क्या सूचना देती है राजनीतिक दलों को। लेकिन इस बीच डेवलपमेंट ये आगे मैं बताऊंगा कि भारत के बड़े बड़े सेना अधिकारियों ने, रिटायर्ड सेना अधिकारियों ने पहले कैसे बार बार आगाह किया और क्या वजह रही कि यहां तैनाती होती रही और आज ये पैंतालीस दिन बाद, बयालीस दिन बाद इसकी सैटेलाइट तस्वीरें आई। क्या ये तस्वीर पहले नहीं आ सकती थी? क्या ये जानकारी पहले नहीं मिल रही थी? आज जब सैटेलाइट इमेज आ सकती है और न्यूज चैनल पर आ सकती है तो क्या सरकार के पास नहीं रही होगी? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं और ये सारे सवाल देश हित में हैं।
यह भी बहुत इंपॉर्टेंट। तो बता दूं कि इस बीच यह हुआ है कि चूंकि यह तनातनी की स्थिति है, इसलिए मैं खबरें देख रहा हूं अलग अलग जगह कि Ladakh इलाके में तैनात सेना की सभी यूनिट की वापसी पर रोक लगा दी गई है। दैनिक भास्कर की खबर है। बॉर्डर पर सेना का मूवमेंट बढ़ा है। डेमचोक और पेंगोंग लेक के आसपास के गांव खाली कराए जाएंगे। इसी में खबर यह है कि सीमा से सटे इलाकों में मोबाइल फोन बंद कर दिए गए हैं, यहां तक कि सेना के लैंडलाइन फोन भी बंद है। लेह सिटी के बाहर सेना के अलावा सभी मूवमेंट पर रोक लगा दी गई है। श्रीनगर लेह हाईवे भी आम लोगों के लिए बंद। सरहदों पर अपना मूवमेंट सेना ने लेह और बाकी सरहदों पर बढ़ा दिया है। खास तौर पर कश्मीर और जम्मू में मौजूद यूनिट्स को किसी भी वक्त लेह जाने के आदेश दिए जा सकते हैं। तो स्थिति तनावपूर्ण हो गई है और ऐसी तनावपूर्ण स्थिति भारत चीन की सीमा पर बासठ के बाद शायद पहली बार हो रही है। छिटपुट झड़पें हुई है, लेकिन ऐसी झड़प जिसमें बीस जवानों की मौत हो जाए पैंतालीस साल बाद हुई है। इसके पहले चार लोग अरुणाचल की तरफ मारे गए थे, हमारे जवान शहीद हुए थे। और ये मैंने बताया कि गांव खाली कराया गया है। देमचोक पेंगोंग लेक के आसपास की जो लोग रहते थे उनको अलर्ट पर रहने को कहा गया है। इससे ऐसा लग रहा है कि तनातनी किसी उस दिशा में जा सकती है जिसकी तैयारी भारत सरकार कर रही है, क्योंकि ये अब वक्त है रिस्पॉन्ड करने का और ये करना होगा, क्योंकि देर हो चुकी है। चीन यहां तक पहुंच चुका है और उसके इरादे नेक नहीं है, क्योंकि आज उसने Galwan valley पर साफ साफ दावा भी ठोक दिया है। तो अब सवाल उठता है कि आज तक इतने दिन से, चालीस या बयालीस दिन से इस पर सरकार इसे नकारती क्यों रही? आज भी मैं बता रहा हूं, आज भी मैंने न्यूज चैनल पर कुछ प्रवक्ताओं को सुना, शाहनवाज हुसैन एक चैनल पर बात कर रहे थे, उनसे किसी दूसरी पार्टी के प्रवक्ता ने बोला कि Galwan valley में वो जम गए हैं, LAC के इस पार आ गए हैं, चीनी हमारी जमीन पर उन्होंने कब्जा कर लिया है। साफ साफ शाहनवाज हुसैन ने कहा ये बातें गलत है, वो LAC के उस पार हैं, हमारा एक इंच भी उन्होंने कब्जा नहीं किया है। यही सैटेलाइट इमेज के जरिए बताने वाले कुछ चैनल पर भी यही बताया जा रहा है। वो एक पहलू है, लेकिन एक पहलू तो कम से कम सब मान रहे हैं कि दोनों तरफ जो मोर्चेबंदी है, सेनाओं की तैनाती है, उसमें हमसे कई गुना ज्यादा सेना चीन की तरफ है और उस वैली में है जो स्ट्रेटेजिक पॉइंट से, से भारत के लिए बहुत मायने रखता है। अब आगे बताते हैं वो क्यों मायने रखता है और क्यों फौजी अधिकारी जो रिटायर्ड फौजी अफसर क्या कहते रहे जिसे सरकार ने कभी नहीं माना।
इस बीच एक चीज और हुई कि आज जो विदेश मंत्री हैं जयशंकर, उन्होंने बात की चीनी विदेश मंत्री से, काउंटर पार्ट से। उसके पहले उन्होंने यह भी माना कि Galwan वैली में जो हुआ चीन की साजिश थी, उन्होंने स्वीकार किया। और साथ में उसके बाद उन्होंने बात की है चीन से दो टूक, जिसमें उन्होंने कहा है कि हिंसक झड़प गलत है, इसका प्रतिरोध दर्ज कराया। लेकिन एक और बात कही है जयशंकर के हवाले से, दोपहर में उन्होंने फोन पर बात की है चीन के विदेश मंत्री से, जिसमें कहा जा रहा है कि उन्होंने कहा है कि छह जून को हुई वरिष्ठ सैन्य कमांडरों की बैठक में LAC पर तनातनी को कम करने और सेनाओं को पीछे ले जाने पर एक समझौता हुआ था, लेकिन तभी चीनी पक्ष ने LAC के हमारी तरफ Galwan घाटी में एक संरचना बनाने की मांग की। हमारी तरफ, ये वो कह रहे हैं, मांग की ये कह रहे हैं जयशंकर। जब ये विवाद की जड़ बना, चीनी पक्ष ने पूर्व निर्धारित और सुनियोजित तरह से कार्रवाई की, जो कि बाद की घटनाओं के लिए जिम्मेदार है, जिसमें हिंसा और मौतें हुई। यह जमीन पर यथास्थिति को नहीं बदलने के हमारे सभी समझौतों का उल्लंघन है, यह जयशंकर ने कहा है। कहा जा रहा है ये उन्होंने चीन के विदेश मंत्री को कम्युनिकेट कर दिया और साथ में ये कहा है कि चीन ने साजिशन यहां जो भी Galwan वैली में किया उसकी साजिश थी और उसके इरादे ठीक नहीं है। इसका मतलब भारत सरकार अब मान चुकी है कि स्थिति ठीक नहीं है। और ये चीन धोखेबाज, पीठ में छुरा भोंकने वाला, उसका अतीत जिस पर आप भरोसा नहीं कर सकते, वो उसका चीन का इतिहास रहा है। कहता कुछ है, करता कुछ है। और वो चीन जिसके Xi Jingping से प्रधानमंत्री Modi बीते छह साल में अट्ठारह बार मिल चुके हैं, पांच बार खुद चीन जा चुके हैं, Xi Jingping भारत आ चुके हैं। उसके उस पर मैंने पिछले वीडियो में, में भी बताया था, साबरमती से लेकर महाबलीपुरम तक, झूले झूलने से लेकर समंदर के किनारे नारियल पानी पीकर गए। इसके बाद उसके बाद चीन ने जो किया सामने। अब आते हैं कि ये हमें पता नहीं था या जानबूझकर हम नकार रहे थे या हम कुछ और करना चाह चाह रहे थे स्ट्रेटजी पॉइंट से, हो कुछ और गया जब हमारे बीस जवान शहीद हो। तो क्या वजह है? हम आते हैं जरा जो फौजी अधिकारी हैं उन्होंने पहले क्या क्या कहा है, क्योंकि ये जानना आपको जरूरी है। और इसी से बात आती है कि जब सवाल उठता है तो क्यों उससे छुपने की कोशिश होती है। आज जैसे लिखा है, ब्रह्म चेलानी है डिफेंस एक्सपर्ट, बहुत प्रतिष्ठित, उन्होंने लिखा है, आज ट्विटर पर लिखा है, Galwan वैली के चारों तरफ जो सराउंडिंग स्ट्रेटेजिक हाइट्स हैं, जो LAC की तरफ है, उस पर उन्नीस सौ बासठ के बाद से चीन का कब्जा नहीं है। भारत ने बड़ी भारी गलती की है, उन ऊंचाई वाली चोटियों को अनगार्डेड छोड़ दिया। यह ब्रह्म चेलानी ने लिखा है, अनगार्डेड छोड़ दिया है, भारत ने बड़ी गलती की। तो क्या भारत से इतनी बड़ी चूक हुई?
ये वो ऊंचाई वाली जगह हैं जहां से हाईवे और फॉरवर्ड बेस पर नजर रखा जाता है। आप जानते हैं कि भारत वहां पर हाईवे बना रहा है ताकि सेना की तैनाती वहां तक हो सके और चीन जहां हमसे एडवांस पोजीशन में होता है वहां हम वहां अपनी सेना को आसानी से पहुंचा सके, अपने ट्रुप्स को पहुंचा सके। अब बात आती है इसके अलावा ये पहले से चला आ रहा है, ये तो ब्रह्म चेलानी ने आज लिखा, लेकिन कई फौजी जो जनरल हैं, general lieutenant general Hooda, lieutenant general Panag, lieutenant general Prakash Menon, Ajay Shukla colonel रहे, जर्नलिस्ट हैं, इन सब ने लिखा है अलग अलग समय, और ये बीते एक महीने से चल रहा है। अब देखिए मैं बताता हूं पॉइंट, एक एक पॉइंट जिससे आपको अंदाजा लगेगा कि ये सब लोग लिखते बोलते रहे, फिर भी हम क्यों देर हुई, हम हम क्यों नहीं रेस्पॉन्ड किया, हमने आज जो कर रहे हैं वो तीस दिन बीस दिन पहले क्यों नहीं किया? क्या हम इंतजार कर रहे थे कि जब शहादत हो जाएगी या ऐसी स्थिति होगी तब हम कुछ कर पाएंगे, या हमारी स्ट्रेटजी कुछ और थी? तो एक बार सुन, आप सुन लें। प्रकाश मेनन है लेफ्टिनेंट जनरल, इन्होंने उन्नीस मई को उनतीस मई को माफ करें, प्रिंट में लिखा, the print एक वेबसाइट है डिजिटल प्लेटफॉर्म में लिखा, China has definitely crossed Indian Lakshman Rekha. चीन ने निश्चित तौर पर भारत की लक्ष्मण रेखा को पार किया है। ये साफ साफ लिख रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल। ये उनतीस मई को लिखा, आज से बीस दिन पहले करीब। और उस, उसमें लिखा, हालांकि ये उन्नीस सौ बासठ की तरह नहीं होगा, ये भी लिख रहे हैं। उन्होंने लिखा Modi सरकार डोकलाम में डोकलाम में चीन के कंस्ट्रक्शन को अंडर कारपेट Modi सरकार ने छिपा दिया था। ये लिख रहे हैं कि अंडर कारपेट छिपा दिया गया था। Indians have managed to sustain the fiction of victory at Doklam. आप समझ लीजिए, ये एक लेफ्टिनेंट जनरल लिख रहे हैं उनतीस मई को। दूसरा उन्होंने फिर सत्रह जून को भी लिखा है। आज आज उन्होंने लिखा है कि Modi के लिए पॉलिटिकल स्टैंड लेने का वक्त है। ग्यारह जून को ही लेफ्टिनेंट जनरल पनाग ने लिखा था, the print में ही उन्होंने लिखा था, P M Modi silence on L A C stand off is is benefiting China, India must change its script. मतलब LAC के मुद्दे पर Modi की चुप्पी चीन को फायदा पहुंचा रही है, भारत को अपना तरीका बदलना चाहिए। ये लेफ्टिनेंट जनरल पनाग ने लिखा। ये सारे फौज के डेकोरेटेड सीनियर ऑफिसर्स रहे। अब एक और मैं general Hooda, lieutenant general Hooda, उनका नाम आपने सुना होगा शायद, सर्जिकल स्ट्राइक की जिम्मेदारी और हीरो वही थे। लेफ्टिनेंट जनरल हुडा ने भी कहा, डी एस हुडा ने, उत्तरी कमांड के जी ओ सी रह चुके हैं वो, उन्होंने कहा है कि इससे पहले भारत चीन तनाव के मुकाबले अब जो घुसपैठ हुई है वो बड़ी घुसपैठ है, क्योंकि इस बार चीन ने सेना और लड़ाई के साजो सामान तैनात किए हैं। अगर डोकलाम का केस देखें तो हमारे हिस्से में नहीं था, वो भूटान में था। चुमार में उन्होंने हमारे सामने आने की कोशिश की लेकिन नहीं आ सके क्योंकि हमने उन्हें बॉर्डर पर रोक दिया। दो हज़ार तेरह में देपसोंग तनाव में वो हमारे इलाके में घुस आए थे, लेकिन सिर्फ तीस चालीस सैनिकों की प्लाटून थी। ये उन्होंने the Quint को एक इंटरव्यू में कहा है और ये भी छह सात दिन पहले छपा हुआ है। इसी में उन्होंने आगे कहा है डी एस हुडा ने, और ये डी एस हुडा मायने रखते हैं, आप समझ लीजिए, सर्जिकल स्ट्राइक के में इनकी बहुत अहम भूमिका थी। इन्होंने कहा कि लेकिन इस बार चीन की तरफ से बड़ी संख्या में सैनिक, ए पी सी एस और artillery artillery sorry artillery gun तैनात की गई है, इसलिए बड़ा संकट है। ये कयास नहीं लगाना चाहूंगा ऐसा क्यों कर रहे हैं। ये भी लिख रहे हैं कि हर कोई कयास लगा लगा रहा है कि घुसपैठ के पीछे क्या कारण है, लेकिन अभी कुछ साफ नहीं है। इसकी तुलना पिछले तनाव से करूं तो चुमार दो हज़ार चौदह और डोकलाम दो हज़ार सत्रह दोनों पक्षों को पता था कि उन्हें क्या करना है, क्या चाहिए। चीन सड़क बनाना चाहता था, हमारा कहना था वो नहीं बना सकते, इसमें मतभेद साफ थे, लेकिन इस बार हमें नहीं पता कि चीन क्या चाहता है। अब जरा सोचिए, बहुत अहम बात है कि हमें नहीं पता कि चीन क्या चाहता है। इतने बड़े पैमाने पर तैनाती जिसकी सैटेलाइट तस्वीर आप देख रहे हैं, पता नहीं कि चीन के इरादे क्या हैं। एक लेफ्टिनेंट जनरल सर्जिकल स्ट्राइक में जिनकी अहम भूमिका रही, हुडा कह रहे हैं। उसके अलावा मैं कुछ और लोगों को का बता देता हूं, चूंकि ये सब फौज के ऑफिसर्स हैं, रहे हैं फौजी, इसलिए इनका कहना बहुत मायने रखता है। अब retired lieutenant general H S Panag ने कहा कि चीन ने भारत के चालीस वर्ग किलोमीटर हिस्से पर कब्जा किया। इन्होंने कहा उन्नीस सौ बासठ के बाद line of actual control L A C Pangong lake के फिंगर एट के पश्चिम से जाती है। Indo Tibetan border police finger eight में पेट्रोलिंग करती थी। हमारे इस दावे को उन्नीस सौ बासठ से चुनौती नहीं दी गई। हालांकि इसको लेकर pla ने कई बार अपना मत बदला है, लेकिन उनके मुताबिक सैटेलाइट इमेज बताती है कि pla सेना ने फिंगर फोर से फिंगर एट तक के हिस्से पर कब्जा कर लिया था। ये जनरल पनाग बोल रहे हैं। जनरल पनाग उत्तरी कमांड के कमांडिंग इन चीफ रहे हैं। वो कहते हैं आगे, फिंगर फोर से फिंगर एट में करीब आठ किलोमीटर का हिस्सा आता है। झील के, पेंगोंग झील की बात हो रही है, उसके उत्तरी हिस्से के बीच की I T B P post को नजरअंदाज करते हुए ऊंचाई पर कब्जा कर लिया गया। इसका मतलब है कि चीन ने पैंतीस से चालीस किलोमीटर के चालीस वर्ग किलोमीटर के हिस्से पर कब्जा कर लिया।
अब आप समझते जाइए, ये सारी चीजें पहले लिखी बोली जा रही है पिछले बीस पच्चीस दिनों से। इसी में आगे कहते हैं जनरल पनाग, इस मामले में मेरा मानना है कि हमारे जैसे नहीं, ये तो सतीश दुआ करें, उन्होंने कहा जनरल पनाग कहते चीनी सेना ने भारतीय हिस्से पर कब्जा कर लिया, कई सारे रिटायर अफसर हैं जो मानते हैं कि सरकार को इसके बारे में जानकारी देनी चाहिए। खैर, तो ये कई अफसरों के हवाले से आपने सुना, प्रकाश मेनन, जनरल पनाग, जनरल हुडा, अजय शुक्ला भी यही बात लगातार कह रहे हैं। और उसके बाद बात आती है कि फिर सरकार की तरफ से बार बार ये कहना कि ऐसी कोई बात नहीं है। एक मैंने देखा अभी कि टेलीग्राफ अखबार में छपा हुआ है कि ए एन आई को इंटरव्यू में कहा था, जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने दस दिन पहले कहा था, दस या बारह दिन पहले इंटरव्यू में कहा कि अभी ऐसी कोई बात नहीं है, वहां यथास्थिति बरकरार है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और टेलीग्राफ ने छापा है डेडली प्राइस ऑफ डिनाइल करके। उन्होंने, हाँ, पांच मई को उन्होंने कहा था, भारतीय सेना प्रमुख ने, माफ करें, तेरह मई को कहा था कि there is nothing new in what has happened in the last week और टेन डेज, एक सप्ताह या दस दिन में ऐसा कुछ नया नहीं हुआ है। ये उन्होंने कहा था तेरह मई को, आज से चार दिन पहले। और उसके पहले अगर देखें तो पांच मई से ये कहानी चल रही है, तेरह मई को नहीं, तेरह मई को कहा, चार दिन पहले नहीं, अभी से हो गया आ, मतलब तीस बत्तीस चौंतीस दिन पहले। और पांच मई से कहा जा रहा है कि चीनी सेना की वहां इस तरह से घुसपैठ हुई या इस तरह से तैनाती और मोर्चेबंदी हुई। तेरह मई को भारत की तरफ से इसका खंडन किया गया, उसके बाद भी बार बार खंडन किया गया। खंडन तो मैंने कहा कि अभी जो बी जे पी के सारे प्रवक्ताओं ने चैनलों पर आज दिन भर किया है कि एक इंच हमारी तरफ नहीं आए, वो उस तरफ है। हाँ, उन्होंने तैनाती बड़े पैमाने पर की है, आज माना है। तो ये, और उसके बाद उसके साथ बड़ी बात कि उन्होंने दावेदारी जता दी है आज कि Galwan वैली हमारा है, भारत घुसपैठ कर रहा है। एक तरह से धमकी और चेतावनी भी दी है चीन के प्रवक्ता ने, विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने, ऑफिशियल प्रवक्ता ने। तो अब ये सारी स्थितियां हैं। इन स्थितियों के साथ मैं सिर्फ ये सवाल छोड़ना चाहता हूं, देश के सामने जब संकट होगा, पूरे देश को एकजुट होकर चीन से मुकाबला करना होगा। देश की एकजुटता एक अलग मायने रखती है। लड़ाई सेना लड़ेगी, लेकिन देश सेना के साथ, पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ, सरकार के साथ एकजुटता दिखाएगा, क्योंकि जब दुश्मन से मुकाबला करना होता है तो देश के भीतर सबकी एकजुटता जरूरी होती है। लेकिन सवाल यही कि अगर यह सब हो रहा था तो हम हमसे चूक कहीं हुई क्या? एक तो चूक ये जरूर हुई जिस पर बहुत सारे लोग लगातार लिख रहे हैं कि हमने टेकन फॉर ग्रांटेड लिया चीन को। चीन का इतिहास आज आसानी से हम बासठ की बात कर रहे हैं, नेहरू की बात कर रहे हैं, नेहरू ने धोखा खाया उसकी बात कर रहे हैं, हिंदी चीनी भाई भाई के नाम पर धोखा खाया उसकी बात कर रहे हैं। आज सारे लोग इतिहास के पन्ने तो पलट रहे हैं, पचास साल पचपन साल पहले के इतिहास के, साठ साल पहले के इतिहास के पन्ने पलट रहे हैं, छह साल के इतिहास पर कोई बात नहीं कर रहा है कि इन छह साल में क्या हुआ। छह साल में अट्ठारह मुलाकातें, पांच बार चीन का दौरा, Xi Jingping का भारत का दौरा, चीन पर इतना भरोसा, इतने तरह के आर्थिक समझौते, इतनी तरह की अंडरस्टैंडिंग, डील और उसके दावे, और उसके बाद चीन की हरकत, तो हमें समझना पड़ेगा कि क्या गलती हुई है। और यही चीज नेपाल में हो रही है। इस बार अगर देखें तो एक मुश्किल नेपाल, नेपाल जैसा मुल्क जो सदियों से, दशकों से भारत का से अलग रहकर भी भारत के साथ माना जाता रहा है, उस देश ने भी एक तरह से चुनौती दी है, भारत के उस हिस्से को अपने नक्शे में शामिल कर लिया है जो उत्तराखंड का हिस्सा है, और उसके बाद वो मानने को तैयार नहीं है। उसके पीछे भी चीन है, उसे भी ताकत चीन से मिल रही है। तो चीन हर तरफ हमारे लिए खतरा बना। पाकिस्तान में भी हलचल है, पाकिस्तान की ताकत चीन है। नेपाल जो हमारा करीबी था वहां हलचल है, उसकी ताकत चीन है। और चीन सीधे हमारे, अगर इन इन सेना अधिकारियों की मांग माने तो हमारा चालीस स्क्वायर किलोमीटर कब्जा करके हमारे LAC के इस पार आ चुके हैं, या Galwan valley के उस हिस्से में आ चुके हैं जहां बासठ के बाद से उनकी दावेदारी नहीं थी, उनकी मोर्चेबंदी नहीं थी, उनकी मौजूदगी नहीं थी। और वो स्ट्रेटेजिक पॉइंट जहां उनकी मौजूदगी भारत के लिए बहुत नुकसानदेह हो सकती है ऊंचाई वाले हिस्से पर, जिसका जिक्र ब्रह्म चेलानी कर रहे हैं, वहां वो उनकी मौजूदगी हो गई। तो अब ये सवाल एक है। इस सवाल के साथ एक स्टोरी मैं देख रहा था अभी बीबीसी पर, सलमान रावी ने लिखी है, अच्छी स्टोरी है। इस स्टोरी में उन्होंने लिखा है, हेडिंग इसका है, भारत चीन सीमा विवाद, PM Modi के जिनपिंग प्रेम से अब तक क्या हुआ हासिल। और जिनपिंग Xi Jingping के साथ Modi की मुलाकातें, बातें बातें अठारह अठारह मुलाकातें, और उसके बाद इसी में है कि दो देशों के बीच कुल बारह समझौते हुए अब तक। इन समझौतों को लागू किया गया या नहीं, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं कहा दी जा सकती है। लेकिन दोनों देश के जो बड़े नेता हैं, सर्वोच्च नेता हैं, उनकी दोस्ती, उनकी प्रॉक्सिमिटी, उनकी तस्वीरों के जरिए हम मान रहे थे कि चीन से हमारे रिश्ते अच्छे हो रहे हैं। और इस बीच भारत के कई शहरों से चीन के सामानों की बायकॉट की अपीलें, व्हाट्सएप पर कई तरह के फॉरवर्ड, सूरत में टेलीविजन तोड़ने की तस्वीरें जो नाटकीय ज्यादा लगती हैं, ये सब आने लगी। कल भी ये सब होगा। हो सकता है ऐसी अपीलें होने लगे कि चीन के सामान का बायकॉट करो, ये हो रही है, लेकिन इस इन अपीलों का स्केल बहुत बड़ा होगा, ये हर समय होता है, लेकिन इससे आप चीन का मुकाबला करेंगे क्या, ये सोचने की बात है। और इस पर एक दूसरा वीडियो बनाऊंगा जिसमें चीन और भारत के बीच जो आर्थिक रिश्ता है, जो आयात निर्यात का रिश्ता है, जो बिजनेस का रिश्ता है, उस पर एक अलग विस्तार से, क्योंकि ये लंबा हो जाएगा। फिलहाल इसी सवाल के साथ कि क्या हमें पता नहीं था जो आज सैटेलाइट इमेज से पता चला, और प, या पता था लेकिन हम किसी और स्ट्रेटजी के तहत इसको नजरअंदाज कर रहे थे या इसको नकार रहे थे। इसी सवाल के साथ खत्म करता हूं। उम्मीद है कि आपने हमारा इस यूट्यूब हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। अगर नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करें ताकि हमारी बात आप तक अलग अलग ढंग से पहुंचती रहे। नमस्कार।